नमश्कार मोप्रिया धराधर तीस खबरों में आपका स्वागत है चलि जानते हैं देश प्रदेश की अब तक ही फ्रमुख खबरों को भारत में पिछले 24 गंटे में कोरोना वाइरस के 3,37,704 ने मामले सामने आ हैं देश में कोरोना से 488 लोग की जान भी चली गई है वही 2,42,676 मरीज कोविड-19 संक्रमन से रिकवरी कर अपने घरों को लोट गए हैं गवर तलब है कि देश में बीते एक दिन में कोरोना संक्रमेतों की संख्या में एक कमी आई है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने श्राणिवार को विभिन जिलो के जुलाधिकारियों के साथ समबाद कि और इस दौरान उनके जिलो में केंदर सरकार की योजनाव के क्रियान अव्यन की प्रगती की समिक्षा की पीन ने कहा कि जब दूसरों की अकांग शाओ अपनी अकांग शाएं बन जाती है तब दूसरों के सपनों को पूरा करना अपनी सफलता का पैमाना बन जाता है तो फिर वो करता व्यपत इतिहास रचता है आज हम देश की अकांग श्री जिलो में यही इतिहास बनते हुए दे श्रानिवार की रोज आज तक कोद ये इंटर्वियू में कैप्टन अमरंदर काफी बेबाक नजर आए। इलाके को घेर कर तलाशी अभियान चलाया। अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक नोटिस भी जारी कर दिया है। इस नोटिस के मताबिक 21 जनवरी की रात से बैंकिंग सिस्टम को अपग्रेट किया जा रहा है। ये प्रक्रिया 24 जनवरी को सुबह तक जारी रहेगी। इस दौरान ATM, UPI, Mobile Banking, Internet Banking, IMPS, IVR के माध्यम से डिजिटल बांकिंग से वाएं उपलब्द रहेंगी। उतर प्रिदेश विथांसभा चुनाव के लिए बहुजन समाच पार्टी प्रबुख मायवती ने श्रनिवार को दूशने चरन के सभी सीटों पर अपने उमिद्वारों का एलान किया है। साथ ही BSP चीफ मायवती ने चुनाव के लिए नारा दिया है। हर पूलिंग बूथ को जुताना है, BSP को सत्ता मिलाना है का नारा देकर अपने कारेकरताओं में जोश भरने की कोशिश की है। और ने कहा कि मुझे उमीद है कि पार्टी कारेकरता कड़ी मेहनत करेंगे और 2007 की तरह बस पास सरकार बनाएगी। दिली पुलीस की उतरपश्चु में जिले में पिछले साल आक्टूबर में उपरेशन सजक शिरू होने के बाद से पुलिस कंट्रोल रूम में आने वाले फोन कॉर में 24 प्रतिशत की कमी आई है। पुलीस के अनुसार ओपरेशन शुरू होने के बाद से लुटेरो और स्नाचरो सहीद 8,006 अपराधी और असामाजिक तत्वों को गिरफतार किया गया। देश की आजादी का 56 साल पुरा होने के उप्लक्ष में मनाई जा रहे हैं अबरित्माहुतसाब के तहट 26 जन्वरी को राजपत पर होने वाली कंतर दिर्दिवस परेड में इस बार हरियाना की विशेज ज्ञांकी भी शामिल होगी राजु के 10 ओलंपियन इस ज्ञांकी का हि केंद्र ने राजप और केंद्र साफशित प्रदेशों को लिखे पत्र में इसकी जानकारी दी है केंद्र स्वास्तबंत्राले के अतरिक्त सचिव विकास शील ने शुक्रवार को पत्र जारी किया इसके मताबिक करोना से ठीक हो चुके लोगों को प्रेकॉशन डोस लगान बिल्डिंग में शनिवार सुबह 7 बजे के आसपास आग लगी आग इमारत की 15 भी मंजिला पर लगी कुछी तेर में इमारत की उपरी मंजिल भी धुए के लप्तों में घिर गई चश्मदीदों के मताबिक आग लगने के बाद 90 लोग इमारत से बाहर निकलने में सफल रह दिगत सिंगर लता मंगेशकर के प्रवक्ता ने बताया है कि वो अभी भी ICU में है कोबिट पॉजिटिफ पाई जाने के बाद लता मंगेशकर को मुंबई के ब्रीच कैंदी हॉस्पिटल में अडमिट किया गया था उनके करोडों फैंस लगातार उनकी सेहत की बेहतरी की द से भाजपा प्रतियाशी मरिंगा का सिंग गन्ना मंत्री सुरेश राना और सांसत प्रदीप चौधरी भी मौजूद रहे अमिट शाह लोगों से घर कर जा कर आने वाली दस फरवरी को भाजपा के पक्ष में मद्दान करने की अपील कर रहे हैं कुछ देर बाद ही साथ हु स्वीट्स पर पहुंचे अमिर्शा जहां पर जैश्री राम के नारे भी गुंजे थे खराब मौसम के चलते मुख्यमंत्री हो गया दितनात अलिगर्देर से पहुंचे जहां से वो सीधे दीन दयाल उपादिया से एक्तिचिकत साले पहुंचे और महाप का जैजालिया इस उत्रप्रदेश के विधानसबा चुनाव को लेकर समाजवादी पार्टी के मुख्या खिलेश यादव ने श्यानिवार को अपने घोशना पत्र का एक और बिंदू मीडिया से साज़ा किया अखिलेश यादम ने 2022 में उत्रप्रदेश में समाजवादी पार्टी की सरकार बनने पर 22 लाख युवाओं को IT सेक्टर में रोजगार देने के साथ साथ सभी पृतिभाशाली छातर छातराओं को लैप्टॉप देने की खोशना की है कडाके की ठंड के बीच देश के कई हिसों में बारिश का दोड़ जारी है राश्ट्रे राज़ानी दिली और एंसी आर में भी बारिश दर्श की गई पहाडों में शीत लहर और हिमपात देखा जा रहा है भही भारतिय मौसम विज्ञान विभाग ने अगले दो दिनों में देश के कई और हिसों में बारिश होने का लड़ जारी किया है मौसम विभाग के ताज़ा पुरवानुमान के नसार जमुकश्पीर, लद्दाग, गिल्गित बलकित्स्तान और मुजफराबाद, हिमाचिर प्रिदेश और रत्राखन में गरज के साथ बारिश होने की संभावना है कारोबारियों के लिए अच्वी खबर सामने आई है अखिल भारतिय प्रबंधन संग ने सुक्ष मलगू और मध्यम उद्योग के प्रबर्तकों और प्रबंधकों के लिए 6 महीने का प्रबंधन प्राठे करम शिरू किया है AIMA ने एक बयान में कहा है कि विशेश मकसद के लिए प्रबंधन कौशल कारिकरिम का उदेश नई अर्थवस्था के साथ MSME व्यापारियों के ज्यान और श्रमता को लेकर करना है वैश्मिक महामारी कॉरोना वायरिस संक्रमन की तीसरी लहर के तेज प्रसार के साथ Omicron के खत्रे को देखते हैं उत्रब्रदेश सरकार ने सभी सेक्ष्णिक संस्थानों को 30 जनवरी तक बंद करने का फैस्ता लिया है उत्तर प्रिदेश को सभी सेक्षिनिक संस्थान अब 30 जनवरी तक बंद रहेंगे सरकार ने पहले 14 जनवरी तक प्राइमरी बेसिक और माधमिक स्कूल को बंद रखा था इसके बाद 22 जनवरी तक डिगरी कॉलेज और यूनिवरसिटी को बंद किया गया अब इसको बढ़ा कर 30 जनवरी कर दिया गया है आईपेल 2022 की मेगा निलामी 12 और 13 दिसंबर को आयोजित की जाएगी इस बार की निलामी में शामिल होने के लिए 1214 खिलाडियों ने प्ला नाम रजिस्टर करवाया है जिसमें क्रिस केल नहीं है इससे तो ऐसा लगी रहा है कि शायद 42 साल के क्रिस केल का अब IPL से पत्ता कर चुका है लिस्ट में नाम शामिल नहीं होने का साफ मतलब है कि वो इस लीग में खेलते में नजर नहीं आएंगे CBSE Board Turn 1 Result पर ताज़ा जानकारी सामने आई है इसके मताबिक केंद्रे माधमिक्स लिक्षा बोर्ड CBSE Turn 1 परिनाम 2022 दसवी और बारहवी के प्रती शित परिडाम जल्द जारी करेगा विकास परियोजनाओं को परियावरन मंजूरी देने में लगने वाले समय के आधार पर राज्यों की रैंकिंग करेगा हर राज्यों की रैंकिंग उसके मिलने वाले अंकों के आधार पर की जाएगी अंक इस आधार पर मिलेंगे कि किस परियोजना को कितने दिनों में पर्यावरन मंजूरी दी गई है देश के पाँच राजियों में वधानसभाद चुनाव हो रहे हैं और कोरोना की वज़े से ना तो रैलिया हो रही है और ना ही रोड शो के जरिये राजनेतिक दल जनता के बीच शक्ति प्रदर्शन करबार हैं लगभग सारा चुनाव प्रचार डिजुटर प्रारूप में समट गया है चुनाव आयोग की पाबंदी के कारण राजनेतिक दल और नेता इंटरेट मीडिया के विभिन मंचों के जरिये जनता के बीच अपनी पैठ बनाने में लगे हैं इन्ही मंचों पर अपनी प्रचार समागरी को परोस कर पार्टिया चुनाव में अपनी स्थिक को मजबूत करने में जुटी है उत्तरप्रदेश, पंजाब, उत्राखन, मरिपूर और गोवा में अगले महीने से शिरू होने वाले विधान सबाच चुनाव के लिए रैली रोडशो पर रोक अभी जारी रहेगी कोरोना वाइरस और इसके नई वेरियन टोबिक्रोन के बढ़ते मामलों को देखते वे चुनावायो किसी भी तरह के भीर एकत्र करने के इजाज़त देने के मूड में नहीं है चुनावाते ही राजरेतिक फाइदे के लिए नेताओं का एक पार्टी से दूसरी पार्टी में आने जाने का सलसला शुरू हो जाता है फेक न्यूस को लेकर सरकार लगातार कई बड़े और कड़े फैसले ले चुकी है भारत सरकार के सूचना और प्रसार अर्मंत्राले ने एक बार फिर से बड़ी कारवाय करते वे 20 यूट्यूब चानल, 2 ट्विटर अकाउंट, 2 इंस्टरब्राम अकाउंट, 2 वेबसाइट जनवरी महीने को सर्वाइकल कैंसर जागरुकता महीने के रूप में जाना जाता है, विश्वास संगठन के मताबिक पूरी दुनिया में ये कैंसर प्रजणन के लिए सक्षब महिलाओं से में मौत का दूसरा सबसे बड़ा कारण है, महिलाओं में ये चोथा सबसे ज्याद कोशिकाओं में होता है कॉंगरेस के पुर्व अधियक्षा और वाइनार से सांसद राहूल गांधी ने जन अधिकार को ले कर केंद्र सरकार पर निशाना साथ है उन्होंने शनिवार को इस मसले पर ट्वीट किया कि मोधी सरकार पर जन अधिकार खत्म करने का आरोप लगाया है साथ ही कहा कि लोगों के लिए भोजन सिक्षा रोजगार और जानकारी का अधिकार भी जरूरी है गांधी ने अपने ट्वीट में कहा कि जन अधिकार के बिना दुनिया के सबसे वड़े लोकतंत्र का क्या मतलब मोधी सरकार शुरू से जन अधिकार को खत्म करने की कोशिश करती आ रही है पंजाब के सीम चरंदीत सिंग चर्णी दिली के मुख्यमंतर अरविंद केजरिवाल के खिलाफ उनकी बैमान आदमी टिपनी पर मानहानी का मुकदमा दायर करेंगे दरसल कॉंग्रिस ने था कि भतीजे सहित कई जगों पर प्रवर्दर निदेश शाले के च्छापे की बादरविंद केजरिवाल ने सीम चर्णी को बैमान कहा है जिसके बाद पंजाब में एक समबादाता समेलन को समोधित करते वे पंजाब के मुख्यमंदरी ने कहा कि मैंने एडी के च्छापे के संबंद में केजरिवाल और आप पार्टी द्वारा मुझ पर व्यक्तिकत हमले के संबंद में अपनी पार्टी से नुमती मांगी है मैं जल्दी केजरिवाल के खिलाफ मानहानी का मुकदमा दायर करूँगा क्योंकि केजरिवाल हदे पार कर रहे हैं तो अब यह आवश्रक है दिली के इंडिया गेट पर जलने वाली अमर जवान ज्योती का शुक्रवार को नाशनल वार मिवोरियल में विलै कर दिया गया अब यह ज्योती वार मिवोरियल में जलेगी इसको लेकर विपक्ष का हमला ज़ारी है कॉंग्रेसर चेफ महासर चेफ प्रियांका गांधी वाडरा ने तंच कस्तेवे कहा कि मुझे सरकार की मन्चा समझ में नहीं आती हमारी जो परंपरा है अमर जवान जोती को नहीं बुझाना है उसका तो सम्मान किया जाना जाए कल हमारे द्वारा पूछेंगे सवाल का जोबाब आप इसे बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत धानेवाद जो चुनाव को धियान में रखते वे रैलियो पर लगाया गया प्रतिवंध का फैसला सही है या नहीं अपने जवाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताए इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही देश प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले